आम की गुटली के 6 फाइदे और 2 नुकसान आम की गुटली के फाइदे आम की गुटली में विटामीन A, विटामीन C, विटामीन B6 जैसे तत्व पाए जाते हैं इसलिए अगर आप आम की गुटली का सेवन करते हैं तो इसे इम्मुनिटी मजबूत होती है और मजबूत इम्मुनिटी आपके शरीर को वाइरस और बैक्टरिया की चपेट में आने से बचा सकते हैं दो, दस्ट डायरिया की शिकायत होने पर आम की गुटली का सेवन काफी फाइद मन साबित होता है क्यों फी आम की गुटली में एंटी डायरियल गुन पाये जाता है इसके अलावा सेवन करने से दस्ट की समस्या काफी हद तक आराम मिलता है आजकल कलिस्ट्रोल, कलिस्ट्रोल बढ़ने की समस्या ज़्यादा तर लोगों में दिखी जा रहे है लेकिन कलिस्ट्रोल बढ़ने पर आप आम की गुटली का सेवन करते हो तो इसमें शरीर के बढ़े हुए केलिस्ट्रोल की मात्रा कम होती है महिलाओं में periods के समय काफी दर्द, एठन की शिकायत रहती है इसलिए ऐसे में अगर महिलाओं आम की गुठली का सेवन करते हैं तो इसके period के दर्द में काफी हद तक आराम मिलता है क्योंकि आम की गुठलीयां में एंजा, लिक, सिक, गुण पाए जाते हैं और आम की गुठलीयां का सेवन high blood pressure वाले मरीजों के लिए काफी फाइदेमन साबित होता है क्योंकि आम की गुठलीयों में potation मौजूद होता है जो blood pressure को control करने में अहम भूमिका निवाता है आम की गुठलीयों का सेवन वजन कम करने में काफी कारगर सबित होता है क्योंकि आम की गुठलीया में protein और fiber जैसे तत्व पाए जाते हैं इसलिए इसका सेवन करने से वजन कंट्रोल होता है आमकी गुठलीयों के नुक्षान जीन लोगों को blood sugar level low रहता है उसे आमकी गुठलीयों का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसके साथ ही लोग diabetes की दवा का भी सेवन करते हैं जीन को बीना डॉक्टर से सला के आमकी गुठली का सेवन नहीं करना चाहिए आम की गुटली में कई लोगों को एलर्जी भी हो सकती इसका सेवन करने से स्कीन सबन्दी समस्या हो सकती है इस लिए अपने चिकिट सक्की सलास के बाद ही आम की गुटली का सेवन करना चाहिए नमस्कार जय हिंद वंदेबर